नमस्ते एंड हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्राणी के बारे में जो जैपैन के कल्चर और मिथोलोजी का एक इंपोर्टेंट पार्ट है यकाई यकाई एक सूपरनाचरल क्रीचर है जो जैपनीज फोकलोर में एक्जिस्ट करता है ये वर्ड यकाई का मतलब होता है बिविचिंग आपरिशन या मिस्टेरियस फेनोमिनल इनकी अपियरंस अलग-अलग होती है कुछ क्यूट होते हैं तो कुछ टेरिफाइंग लेकिन सभी क ये एक यूनीक आइडेंटिटी है यकाई के बारे में बात करने से पहले हमें समझना होगा कि इनकी कहानिया कैसे शुरू हुई जैपन के पुराणे जमाने में लोगों के मन में बहुत सारी मिट्स और सूपरस्टिशन्स थी और यकाई का जीवन इनसे ही निकला यकाई की कहानिया अक्सर सूपर नाच्रल पावर्स, अनिमलिस्टिक फीचर्स और अनेक्सपेक्टेड बिहेवियर के अराउंड बेल्ड होती है. अब कुछ पॉपिलर यकाई के बारे में बात करते हैं. सबसे पहला है कपपा, जो की एक यूमनोइड प्रीचर है, जिसके पास शेल जैसे एक कवर होता है, और उसका बॉड़ी ग्रीन होता है. कपपा के उपर छोटे हाथ होते हैं, और इस प्राणी का यूनीक फीचर होता है, अपने हेड के उपर एक बॉल जैसा डिप्रेशन जिसके अंदर पानी होता है. कपपा की कहानिया बहुत इंक्रेस्टिंग होते हैं, और काफी पॉपिलर है जैपैन में. किट्सियून की कहानिया जैपैन के कल्चर में बहुत इंपोर्टन्ट है. किट्सियून के बारे में कहा जाता है कि ये सुपर नाच्रल क्रीचर बहुत हाई इंटेलिजेंट होते हैं, और ये अपनी अपियरन्स को भी मैनिपलेट कर सकते हैं. अगर बात करें उनी की, तो ये एक डीमॉनिक क्रीचर है, जिसके बहुत सारे फॉर्म होते हैं. ये प्रानी काफी टेरिफाइंग होता है. उनी की अपियरन्स काफी इंटिमिडेटिंग होती है. ये प्रानी जैपैन के मिथोलोजी में एक इंपोर्टेंट कैरक्टर है. अब आप सोच रहे होंगे कि यकाई के बारे में इतना कैसे पता चला. तो ये बात है कि यकाई के बारे में काफी पॉपिलर बुक्स और एनीम सिरीज भी है. इसके अलावा जैपैन में यकाई की कहानिया काफी फेमस है. इसके अलावा बहुत सारी मुवीज और टीवी शोज भी बनी है यकाई के बारे में. तो ये था एक छोटा सा इंट्रोडक्शन यकाई के बारे में। इनकी कहानिया काफी फैसिनेटिंग है और इनसे बहुत सारी लेसंस भी सीखने को मिलते हैं। उमीद करता हूँ कि आपको यकाई के बारे में ये विडियो पसंद आया होगा। शुक्रिया और फिर मिलेंगे अगले विडियो में। क्या आपको इन यकाई में से किसी एक पर एक अलग विडियो देखना है? Let know in the comments.